Hello everyone, Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं JCERT class six की पाठ्यपुस्तक हिंदी Bhasa Manjari, इसके पार्ट फोर aao likh le nai kahani के प्रश्नोत्तर को हम लोग देखने जा रहे हैं। ये प्रश्नोत्तर आपकी पृष्ठ संख्या 24 में दी गई है। पहले इसके प्रश्नों को देखेंगे, उसके बाद वन बाय वन करके उसके उत्तर सहित उसे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसका पहला प्रश्न है, इस कविता में बेटी-युग से कवि का क्या तात्पर्य है, कवि को इसकी आवश्यकता क्यों महसूस हुई? दूसरा क्वेश्चन है, आपकी समझ से हम सब मिलकर कैसा इतिहास गढ़ेंगे? इसका तीसरा क्वेश्चन है, बेटी-युग को सम्मान-पर्व, पुण्य-पर्व तथा ज्ञान-पर्व क्यों कहा गया है? इसका चौथा प्रश्न है, कवि ने सोने की चिड़िया किसको कहा है और क्यों? इसका पांचवा प्रश्न है, ज्ञान-गंगा की पावन धारा सबके आँगन तक कैसे पहुंचेगी? इसका छठा प्रश्न है, कवि को बेटी-युग की हवा सुहानी क्यों लग रही है? इस तरह से छः के छः क्वेश्चन हम लोग क्या करेंगे, इसके उत्तर के साथ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, इस कविता में बेटी-युग से कवि का क्या तात्पर्य है, कवि को इसकी आवश्यकता क्यों महसूस हुई? इसका उत्तर है, इस कविता में बेटी-युग से कवि का तात्पर्य इस युग में बेटी के महत्व को पहचान कर सम्मान देने से है, ताकि बेटा और बेटी के बीच भेदभाव मिट जाए और दोनों को विकास का समान अवसर मिले। कहा गया है कि बेटा बेटी को एक समान मानते हुए क्या करना चाहिए, समान अवसर देना चाहिए, इसलिए इस कविता में बेटी-युग की बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी समझ से हम सब मिलकर कैसा इतिहास गढ़ेंगे? इसका उत्तर है, हम सब मिलकर समाज के विकास और अपनी सफलता का इतिहास गढ़ेंगे। हम सभी मिलकर के क्या करेंगे, समाज का विकास भी करेंगे और खुद जो है वो सफलता भी हासिल करेंगे। इसी तरह के इतिहास को रचेंगे, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, बेटी-युग को सम्मान-पर्व, पुण्य-पर्व तथा ज्ञान-पर्व क्यों कहा गया है? इसका उत्तर है, बेटी-युग को सम्मान-पर्व, पुण्य-पर्व तथा ज्ञान-पर्व इसलिए कहा गया है कि बेटियों के प्रति सम्मान का भाव ला पाएं, उनकी वर्तमान स्थिति से उनको सम्मान की स्थिति तक पहुंचाना पुण्य-पर्व है तथा समाज की आधी जनसंख्या को निरक्षरता से साक्षरता की ओर उन्मुख करना ज्ञान-पर्व है। यहाँ पे तीन जो है शब्द प्रयोग किए गए हैं इस क्वेश्चन में। पहला है सम्मान-पर्व, मतलब बेटियों को सम्मान देना। दूसरा है पुण्य-पर्व। पुण्य-पर्व कहने, कहने का अर्थ है कि उन्हें क्या करना है कि उनकी जो वर्तमान स्थिति है उस स्थिति से उसको और अच्छी स्थिति पहुँच, तक पहुंचाना है, वही हो गया पुण्य-पर्व। और तीसरा है ज्ञान-पर्व। ज्ञान-पर्व कहने का अर्थ है कि उनको क्या करना है, निरक्षरता से उनको साक्षरता की ओर ले जाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि ने सोने की चिड़िया किसको कहा है और क्यों? इसका उत्तर है, कवि ने सोने की चिड़िया भारत देश को कहा है क्योंकि बेटियों की शिक्षा से संपूर्ण देश शिक्षित होकर विकास के सर्वोच्च शिखर तक पहुंच जाएगा और लोग देश को सोने की चिड़िया के नाम से पुकारेंगे। यहाँ पे कवि ने कहा है कि बेटियों को क्या करना है, शिक्षित करना है और शिक्षित करके जो है बेटी को, बेटियों को जो है यहाँ पे लोग गर्व से जो है क्या करेंगे, भारत को क्या पुकारेंगे, सोने की चिड़िया के नाम से पुकारेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान गंगा की पावन धारा सबके आंगन तक कैसे पहुंचेगी? इसका उत्तर है, ज्ञान गंगा की पावन धारा बेटे और बेटियों की शिक्षा के माध्यम से सबसे, सबके आंगन तक पहुंचेगी। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सिर्फ बेटे को भी ही नहीं, बेटियों को भी उनके बराबर जो है वो क्या करना है, शिक्षा देना है, तभी जो है वो सबके आंगन तक क्या पहुंच पाएगी, ज्ञान गंगा की धारा पहुंच पाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि को बेटी युग की हवा सुहानी क्यों लग रही है? इसका उत्तर है, कवि को बेटी युग की हवा सुहानी इसलिए लग रही है कि अब उसे बेटे और बेटियों के बीच भेदभाव करने की मानसिकता से छुटकारा मिलता दिख रहा है। साथ ही दोनों को समान अवसर प्राप्त होने की संभावना दिख रही है, जिससे परिवार, समाज और राष्ट्र का विकास होगा। यहाँ कहा गया है क्वेश्चन में कि कवि को बेटी युग की हवा सुहानी, मतलब आजकल का जो युग हो रहा है बेटी युग, ये सुहानी क्यों लग रही है? ये सुहानी इसलिए लग रही है कि बेटे और बेटी दोनों के बीच जो पहले भेदभाव होता था वो भेदभाव कवि को क्या मिटता हुआ प्रतीत हो रहा है कि नहीं, अब जो है इससे छुटकारा मिल जाएगा, इसलिए बेटी युग की हवा सुहानी लग रही है कवि को। ठीक है, इस तरह हम लोगों ने इस चैप्टर के छः के छः प्रश्न उत्तर कंप्लीट किए। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप लोग अपने कॉपी में इसे लिख लें, ठीक है, अच्छे से, ताकि आप लोग जो है अपने एग्जाम में भी इसे लिख सकें। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.